प्रकार के लोग होते हैं। कुछ लोग होते हैं मेहनत करते हैं, आगे बढ़ते हैं, फिर थोड़ा सा ढीला मामला हो जाता है, फिर आगे बढ़ते हैं, फिर ढीला, फिर आगे, ठीक है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, that is part of life, ठीक। एक भाग के लोग होते हैं जो कभी उठे ही नहीं। अब उनको कहते हैं ना, एक इंसान जो तकलीफों में ही पैदा होता है ना, उसको उसको पता ही नहीं है कि खुशी है क्या, तो वो अपने ना कंफर्ट जोन में आ जाता है। कंफर्ट जोन बोले तो उसको पता ही है कि अगर जीवन को अगर सोच के चलो कि जीवन क्या है, तो जीवन संघर्ष है। और जीवन वो ही मतलब क्या है, रोटी पानी चल रही, कई बार रोटी भी नहीं मिलती। खैर बोलने वाली बात होती है, है ना, कि चलो तीन वक्त की रोटी तो मिलती है, कई बार कई बार तीन वक्त की रोटी तो क्या, एक वक्त की रोटी भी नहीं मिलती, और वो समय हमने कहीं ना कहीं देखा है। एक जो थर्ड कैटेगरी है, वो इंसान ने बेशुमार दौलत देखी है, बेशुमार सक्सेस देखी है, मतलब क्या बताएं कि कहते हैं ना, दुनिया कदमों में कदमों में रुल रही होती है, वो उसकी ऐब होती है। और लेकिन एक वक्त ऐसे आता है कि वो पटकी खा जाता है और उसके बाद नहीं उठता फिर। अब एक चीज़ बता देती हूँ, कई बार शनि का भी श्राप होता है, क्योंकि लोग बोलते हैं हमारी दिक्कत आ क्यों रही है। बाबा हमेशा एक चीज़ समझाई है कि कई बार कभी भी एक प्लेनेट की वजह से बहुत अच्छा अच्छा बहुत खराब खराब नहीं होता, हमेशा ध्यान रखी। हमेशा मैंने आपको समझाया है, शनि, लोग शनि को बदनाम करते हैं, लेकिन अगर वाकई में शनि का श्राप है, शनि का श्राप है, शनि क्या है, शनि सांप है, राहु क्या है, उसकी मणि है जो 24 घंटे वो कहते हैं ना मंडराता रहता है, मणि है, मंडराता है, बुद्धि को खराब करता है। और केतु क्या है, केतु उसकी दुम है, तभी तो एक इंसान को कभी स्थिरता नहीं मिल पाएगी। बेस है ना केतु, केतु का स्थिर है बताओ, बेस है उसका, तो कभी बेस बन पाएगा? बेस नहीं बन पाएगा। अब शनि का श्राप लोगों को तो समझ नहीं आता कि शनि का श्राप होता क्या है। वो कहते हैं ना खून के आंसू इंसान रोता है, वो नॉर्मल आपके मेरे जैसे बात ही नहीं कर पाएगा एक इंसान, उसके हालात देखो। तो जब जब आप देखते हो ना कि बच्चा अच्छा खासा पढ़ रहा था, फिर अचानक से वो कहते हैं ना एकदम ही उसको क्या हो गया, उसके तो बोलचाल, वो एक इंसान वो लग ही नहीं रहा कि वो बच्चा वो है। जब बीमारियों का दौर कहीं ना कहीं आप ये ये नोटिस करना शुरू कर दो, जब घर पे दवाइयाँ बहुत आ रही है तो बच जाओ। अब कई लोग बोलते हैं, आप बुरा मत मानना, देखो एक मैं बात आपको हार्ट टू हार्ट बताती हूँ। अब कई लोग बोलते हैं कि शाइना घमंडी, अबे घमंडी कैसी, कंसल्टेशन आपने करी है ना, मैंने आपको बोला कि ये ये पीरियड में आपने ये सर्जरी करानी है, ये कराना है, ठीक। आप कहीं गए, आपने पूजा करा ली, स्पेशल पंडितों से पूजा करा ली, वो जो टाइम पीरियड आपको सर्जरी के लिए दिया था कि भैया इस टाइम पे ना इनकी सर्जरी, देखो हाथ जोड़ती हूँ, ये इससे डिले ना करी, क्योंकि वक्त भी तो बहुत बड़ी बात है, सारी चीज़ें उपायों पे थोड़ा छोड़ दोगे। एक नेगेटिव पीरियड में थोड़ा थोड़ा एक इंसान को बोलूँगी कि छत से पैसों की बरसात हो जाएगी, आप चीज़ों से बच जाओगे। लेकिन टाइम पीरियड अगर ये SHAEINA SETH पत्थर पे लकीर निकाल के दे रही है, उसको भी अगर आप छोड़ दोगे और स्पेशल पंडितों से पूजा करा लोगे, वो टाइम चला गया, अब बर्बादी, टोटल बर्बादी का पीरियड आ गया। अब बोल रहे हैं जी हम क्या करें, तो हम तो यही बोलेंगे ना भैया हमारे बस की बात ना आपको गाइड करना, तो इसमें क्या गलत बोला? आप कई लोग होते हैं वो बर्बादी का वेट करते हैं, लेकिन बर्बादी का ये जब दौर शुरू हो जाते हैं तो आप बर्बादी का वेट ना करें, क्योंकि बचने पे भी चीजें फिर बचती नहीं है। जब भटक ले जाओ, जहां जाना जाओ, आपको मेरी SHAEINA SETH की बात एक दिन याद आएगी। और करवा लो, एक नहीं हजार हवन करवा लो। हवन कराना है क्यों नहीं, हवन कराना है क्यों नहीं आप खुद कर सकते। चलो अपने बाजू पंडित जी से बुलाओ यार, आदर सम्मान के साथ पैरी हाथी लगा के क्या फल नहीं मिलेगा, लेकिन टाइम पीरियड भी तो नाम की कोई चीज है। आप चैलेंज, आप कई लोग पता क्या करते हैं, उनको उनको आदत ही है, इधर मुंह उठा के जाएंगे, ठीक है यार एक इंसान चाहता है यार कहीं तो रास्ता मिल जाए। जब एक इंसान का लेकिन इतना अच्छा अच्छा उसको दिख गया कि वाह यार मतलब है ना, फिर भटक के फिर उसके बाद जब बंटाधार हो गए, बंटाधार होने के बाद आप हमारे पास ना आए, उसके बाद आप ना आए, क्योंकि वो फिर मेरे बस की बात नहीं होएगी। सीधी बात है, अब अच्छा लगे बुरा लगे, कुछ समझदार लोग मुझे सुन रहे होंगे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं वो, वो, वो कहते हैं ना, इंसान को दिल से बुरा लगता है कि क्या जान लगा रहा है इंसान, सब कुछ प्रॉपर गाइड कर रहा है, और बचने का हर चीज होने का एकदम पट करके। छोटी सी चीज बताती हूँ क्या करें। हम कर्म कर रहे हैं, कर्म बोले तो दसवां भाव, दसवां भाव, लेकिन अगर जैसे मैं पहला दसवां संबंध बना रहा है, अब पहला दसवां तो जितने भी एस्ट्रोलॉजर हैं भैया ये तो बोलेंगे पहला दसवां, पहला मतलब मैं, दसवां मतलब कर्म, मैं कर्म कर रहा हूँ, पर मैं कर्म ही कर रहा हूँ ना। अगर ग्यारहवां घर कनेक्टेड नहीं है तो मैं सिर्फ कर्म ही करे जा रहा हूँ, जिस हिसाब से मुझे फल मिलना चाहिए क्या वो फल मिल रहा है? और अगर दसवें भाव में किसी तरीके से चंद्र केतु की युति है, शुक्र सूर्य की युति है, आप समझे, ये बुध बृहस्पति की युति है, तो क्या होएगा? जिंदगी एक तरह की बेपंदे के लोटे जैसे बन जाएगी। सोचा क्या था, हो क्या का क्या गया। या तो, या तो एक इंसान की खुद ही बुद्धि ऐसी हो जाएगी, हम ये करेंगे वो करेंगे वो करेंगे वो करेंगे, ख्यालों में सब कुछ कर दिया, ख्यालों में कोई धरती पे वो आया कुछ ना आया कुछ ना आया। तो मेरे हिसाब से, मेरे लिहाज में जितना शनि को बल देना जरूरी है, बृहस्पति को भी बल देना जरूरी है। एक चीज का सेवन बताने जा रही हूँ, एक चीज कटोरी में ऐसी क्या जलाएं, आपको हम बता रहे हैं, बृहस्पति का लेवल आपके घर पे वो कहते हैं ना बढ़ता चला जाएगा। बृहस्पति आपकी पत्री में जो आपके आभा मंडल में ग्लोबस पैलिडस वीक पोजीशन में है, उसकी जब धुनी होएगी वो कहीं ना कहीं अपना जो असर है सबल प्रबल करेगा, और ये तय बात है। क्या करेंगे अब? सबसे पहली जो चीज आप शुरू करेंगे, कटोरी वाले से शुरू करती हूँ। बृहस्पति का लेवल कहीं ना कहीं उच्च कोटि का होएगा। एक अच्छा बृहस्पति पत्री के लाखों दोषों को नष्ट करने का काम करता है। घर पे वो कहते हैं ना नॉर्थ ईस्ट, हमेशा आपको समझाया है, एक अच्छा नॉर्थ ईस्ट, अगर अच्छा नॉर्थ ईस्ट अपने को मिल गया, अगर बाकी वास्तु वो कहते हैं ना दोष है भी, वो उतना बुरा नहीं करेगा।
और वैसे ही पथरी की चीज है। अगर अच्छा बृहस्पति हो गया तो बाकी ग्रह खराब या उतना बुरा नहीं करेंगे, वो खाने के वांदे नहीं होंगे, वो गाड़ी चलती जाएगी। मैं समझ गई कि वो उच्च कोटि का नहीं, लेकिन गाड़ी चलती जाएगी, वो ठीक है, वो ना देगा ना लेगा, जैसे कि धक्का स्टार्ट गाड़ी चीजें चली चले जाएँगी, पर रुकेंगे नहीं, गड्ढे में नहीं गिरोगे। क्या करेंगे? एक कटोरी लें, कटोरी के अंदर पहले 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 एक सेकंड, एक आसन बिछाई, उसके चौकी रखी, उसके नीचे चावल रखी, उसके ऊपर तांबे की कटोरी रखी, उसके अंदर दो चम्मच शहद, दो चम्मच चीनी डाली। अब आपने क्या करना है, गाय का उपला डालकर, ठीक, गाय का उपला आपने डाल देना है, उसके ऊपर कपूर डाल देना है, उसको जला देना है, वो जलना शुरू हो जाएगा। अब आप क्या करो, अब आप गायत्री मंत्र से थोड़ा सा गुड़ घी डालकर इसी में ही गायत्री मंत्र की आहुति देते जाओ। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। समझ आई? अब एक चीज बताती हूँ, ये आपने एवरी डे करना है, मात्र चालीस दिन में कोई मार्ग खुल जाएगा, लिख के ले लो। अब कितने लोग हैं जो इस्लाम धर्म फॉलो करते हैं, देखो भाई, अब आपको कई लोग ना बड़े गंदे गंदे कमेंट करते हैं, है ना, आ, तुम ये बना रही हो लोगों को, तुम वो बना रही हो, तुम हिंदू बना रही हो, तुम मुस्लिम बना रही हो, तुम सिख बन, मतलब आपको मैं क्या बताऊँ, है कि नहीं। मेरी जो लाइफ की जर्नी रही है ना, आपको हिसाब नहीं वो क्या रही है। तो अपन हर संडे को चर्च भी जाता था, अपन नमाज भी पढ़ता, अब मैं क्या बताऊँ। फिर उसके बाद तो हवन वगैरह वो तो आप देख ही रहे हो। तो मतलब वो एक इंसान की ना, अच्छा गुरुद्वारे का, गुरुद्वारे में भी मतलब मैं आपको सेवा करना है, ये सब सारी चीज़ वो मेरी ज़िंदगी का हिस्सा रहा है। क्यों मैं झूठ बोलूँ, हर एक इंसान का जर्नी होता है। मुझे कोई बोलने में शर्म नहीं है, आपको पता ही है, मैं उधर दादा मदार के जो मैं जाती हूँ, लोग बोलते हैं कि आप कहाँ जाते हो, है ना, वो इच्छा पूर्ति होती है। भाई इच्छा तो क्या, मेरा तो बाप है वहाँ पर, मेरे को बोलने में कोई शर्म नहीं, वो दरगाह पे मेरा बाप रहता है। ओ क्या बताऊँ आपको, है ना, मतलब बहुत चीज़ें देखी है, बट कुछ चीज़ें दिल से आज बात कर रही हूँ। बट चलो, जो इस्लाम धर्म फॉलो कर रहे हैं वो बस आप कुछ हवन वगैरह नहीं करना बाबा। चावल रखो, उसके ऊपर तांबे की कटोरी रखो, उसके अंदर दो चम्मच शहद डाल दो, दो चम्मच चीनी डाल दो, गाय का उपला, देसी कपूर घी डाल, ये अग्नि जल गई, उसके ऊपर गूगल रख दो, लोबान रख दो, गूगल लोबान तो हर जगह जलती है, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं। किस मंत्र का आपने, अब ये जलने लग गई, कुछ नहीं। मैं कह रही सूर्य फातिहा पढ़ो, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका मुस्तकीम इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना गैरिल मग़ज़ूबी वलाज़ीन आमीन। ठीक, जो जो अपना क्या कहते हैं सिख धर्म फॉलो कर रहे हैं, प्रभ के सिमरन रित सिद्ध नौनित, प्रभ के सिमरन रित सिद्ध नौनित, प्रभ के सिमरन रित सिद्ध नौनित। मेरा कहने का मतलब है वो जब जल रहा होगा तो जिस जिस शक्ति को, जिस भी स्वरूप को आप मानते हो, आप वो कर लो। मैं मैं कुछ नहीं इसमें छेड़छाड़ कर रही, बट आहूति गुड़ की जो अपना कर रही हैं तो जैसे बता रही हूँ वैसे प्रॉपर करने का।
अब यहाँ पर हमने बृहस्पति का लेवल जो है वो बहुत उच्च कोटि का कर दिया। शनि की बात करती हूँ क्योंकि शनि ओ अच्छा खासा रिश्ता तुड़वा देगा, अच्छे खासे काम ठप कर देगा, ओ इतना मतलब कुछ स्ट्रगल, और नेचर में भी खराबी करता है। खुद की नेचर, आप ईमानदारी से सोचो, अपनी खुद की नेचर खराबी, मतलब अंदर से एक दूसरे तो उससे परेशान है ही है, लेकिन वो इंसान ना खुद अपने से खुद ही परेशान है। तो एक टाइम पे तो वो ढीठ बन जाएगा जो वो खुद ही से परेशान है, फिर वो औरों की भी बातें सुन रहा है, तू तो ऐसा है, तू तो ऐसा है, तो वो यही बोलेगा ना, हाँ मैं हूँ ही ऐसा। वो बेबस इंसान करेगा तो करेगा क्या, करेगा क्या? उपाय बताती पर करना है फिर। <coughs> बेल की जो जड़ें होती है, बेल, बेल के पेड़ में जाई, नहीं तो किसी उसको बोलो ना, किसी वो, वो क्या कहते हैं जो गमले गुमले वाले होते हैं उनसे पूछो आपकी नर्सरी किधर है, मतलब जो भी उन कहाँ पर पेड़ मिलेगा। ढूँढने पे तो ऊपर वाला भी मिल जाता है यार। आप लोग ये नहीं हो सकता तो करें ना फिर, स्पेशल पंडित तो इंतजार कर ही रहे हैं। आप करें कंसल्टेशन ले, हजार चीज सुन ले कि अक्टूबर तक का आपके बेटे के पास टाइम है, अब तो आपका बेटे का कुछ जिंदगी में है ही नहीं, अब ये नहीं है वो नहीं है, कुछ है ही नहीं, नहीं है भाई, तो वो मान के करें ना आप, फिर फिर हमारे पास ना आए आप भटक भुटक के सब खराब करके बंटा धार करके हमारे पास ना आए। क्या करेंगे? बेल की जो जड़ें होती हैं उसको क्षमा माफी मांग के तोड़ लें, ठीक, थोड़ी ज्यादा लाई। अब क्या करना है, उसको कूट लें, उसको कूट लें, ठीक। अब कूट लिया, अब उसको पानी में भिगो दो, पीने वाले पानी में भिगो दो। अब आपने क्या करना है, सारी रात जैसे भिगोई रखी, सुबह जो है उसको ओ, क्या कहते हैं, छान के, मैं कहती अपने पीने के पानी में थोड़ा सा वो मिलाकर उसका सेवन करना शुरू कर दो। सच्ची शनि कितना खराब है, वो कितना मंदा असर दे रहा है, ओ इससे काबू में आएगा, और ये तय बात है, ये तय बात है। ये दो चीज बताई है, ये बृहस्पति उच्च कोटि का हो गया दसवां भाव, ग्यारहवां भाव फल, बृहस्पति को भी उच्च कोटि का कर दिया, शनि को उच्च कोटि का कर दिया। एक और चीज बतानी थी, वीडियो बहुत लंबी हो जाती। ठीक, चलो सेल्फ वास्तु कोर्स की रजिस्ट्रेशन ऑन है। दो दिन हम क्या करेंगे, हम वास्तु सीखेंगे, ठीक है जी, जो हमारा बेसिक वास्तु है, प्रोफेशनल नहीं है, बेसिक वास्तु जो प्रोफेशनल करना चाहते हैं उसके लिए भी आप व्हाट्सअप कर दो। सितंबर वाला बैच जो है अब वो फुल है, जैसे मैंने बताया अक्टूबर वाले बैच की रजिस्ट्रेशन चालू है, पहला बैच भी फुल है, अब दूसरे बैच की चालू है खटाखट, और फिर मिलते हैं हम लोग, है ना। सीखो, सी उस्ताद बनो, हवन भी बताऊँगी, सारी ऊर्जा को कैसे नमस्कार करना है, मैं जो कह दिया सो कह दिया, और उसके बाद तो क्या है, किसी को मुड़ के नहीं देखना है यार, ठीक है जी। चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ लो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।